नमस्कार में बॉबी जहा, MNS News Life में आप सभी का स्वागत है, आईए देखते हैं एक निजर आज की हेड्लाइन पर बिजेपी ने सीएम के जीवाल पर लगाए गंभी रारो, चुनाओं आयोग से की शिकायत, दिल्ली अएरपोर्ट पर कस्टम ने पकड़ी 70 लाग की फोरिन करंसी चार गिरफतार, लोग सभाव चुनाओं बड़े नेताओं के दिल्ली नहीं, बलड ग्रूप भी नहीं मिल ख उपभोकता को सरकारी मशिनरी का दिरूप योग करते हुए अपनी पार्टी का प्रचार पत्र भेजने की शिकायत की है, उन्होंने कहा यहाँ प्रचार पत्र मुख्य मंत्री के सरकारी लेटर हेट पर छापा है, सरकारी सामागरी और दंत्र का इस प्रकार दिरूप योग फॉरिन्स करेंसी के साथ चार भारतिय नागरिकों को गिरफतार किया है, जिसमें दो महिलाएं और दो पुरिफ सामिल है बरामत की गई फॉरिन्स करेंसी को कीमती भारतिय मुद्रा के अनुसार 70 लाख रुपे बताई जा रही है बताया जा रहा है कि आरोपी दुबाई से दिली एरपोर्ट पर आये थे जहां डियार आये से मिली गुप्त जानकारी के बाद उन्हें पकड़ लिया गया है गिरफतार कर चारों से पूछताच की जा रही है लोग सुभाव चुनाओं का रन रंग में आता जा रहा है जिस तरहा से ज़्यादा तर बड़े नेताओं के दिल ही नहीं मिलते उसी प्रकार से उनके ब्लड ग्रूप भी मिल नहीं खाते हैं प्रधान मंत्री मोदी से लेकर कॉंग्रेस अध्यक्ष राहूल गांधी और बसबा प्रमोख मायावती आधी के ब्लड ग्रूप अलग-अलग है राजनेतिक दलों के डियाइने के पारे में सभी लोग भलीभाती जानते समझते हैं लेकिन इनके नेताओं का शारे रिक डियाइने भी उनके दल की रहा पर ही चलता है पांक साल से पहले अपने तीखे तेवर और सभी मुद्वों पर उपक्ष पर चोट करने वाले प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का ब्लड ग्रूप ए पॉजिटिव है राफेल और बेरोजगारी के मुद्वे पर सरकारी मजबूती से घेराबंधी करने वाले कॉंग्रेस अध्यक्ष राहूल गांधी का ग्रूप भी निगेटिव है उनकी बहान और पूर्वी उत्तर प्रदेश की जिम्मेदारी निभा रही प्रियंका गांधी का ब्लड ग् करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें दिन्हेवाद